Hello guys, welcome back to the study. This is Dheeraj Kumar. आज हम लोग करने जा रहे हैं Indian coastguard Navik GD DB यांत्रिक के सेक्शन 1 के लिए साइंस का टॉप 500 जो एमसीक्यूज का जो सीरीज चल रहा था उसका Part 8। और गाइस एक चीज़ ध्यान से सुन लो, जो ये Part 8 तक नोट्स बना के पढ़ लेगा, पीडीएफ का वेट भी ज़्यादा मत करना, पीडीएफ तो मैं आपको दे ही दूंगा, फिर भी आप नोट्स बनाना। नोट्स बनाने से फ़ायदा ये होगा कि नोट्स बनाते बनाते मोर देन 70% क्वेश्चंस याद हो जाते हैं हमको। तो वैसे करके जो अपना नोट्स बना लेगा, एग्जाम से पहले रिवीजन करके जाएगा, तो गारंटी है कि मोस्टली क्वेश्चन साइंस के यहीं से पूछे जाएंगे, ठीक है। तो चलो इसको स्टार्ट करते हैं। बट स्टार्ट करने से पहले एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाहूँगा। जितने भी बच्चे सीरियस हो गए हैं सिलेक्शन लेने के लिए इंडियन कोस्ट गार्ड के अंदर, चाहे DB हो चाहे GD हो यांत्रिक हो, सबको सेक्शन 1 क्लियर करना होगा। और सेक्शन 1 के, ठीक है, सेक्शन 1 पास करने के लिए एक ई बुक पीडीएफ फाइल में हम लोगों ने बनाया। ध्यान से सुनना, ये पीडीएफ है, इसके अंदर 10 प्रैक्टिस सेट्स हैं और एक प्रैक्टिस सेट के अंदर 60 क्वेश्चंस हैं और ये 600 क्वेश्चंस हैं, ठीक है, सारे सब्जेक्ट्स के, मैथ, रीजनिंग, साइंस, इंग्लिश और वगैरह वगैरह जो भी है जी के, ठीक है, टोटल मिला के 600 क्वेश्चंस है। और ये क्वेश्चंस हिंदी एंड इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में है। इन 600 क्वेश्चंस को बना के जाओ। अगर इन 600 क्वेश्चंस में आपके मैथ बहुत अच्छा से करके जाते हो, रीजनिंग पूरा बना के जाते हो, साइंस जी के रट लेते हो, तो मोस्टली क्वेश्चन चांसेस है कि यहाँ से पूछे जाएंगे। और मैथ तो सेम टू सेम आपको इसी पैटर्न पे पूछा जाएगा, रीजनिंग सेम टू सेम इसी पैटर्न पे, 100% इसी पैटर्न पे पूछा जाएगा, मैथ हो चाहे रीजनिंग हो, इंग्लिश भी आपका, ठीक है, साइंस जीके भी। बट जीके मैं कहूँगा कि आप जीके का पैटर्न जो है मैं भी थोड़ा सा इधर उधर से पूछ दे, क्योंकि 5 जीके और जीके कोई फिक्स नहीं है कहाँ से पूछेगा। बट फिर भी आपको जहाँ तक चांसेस है कि मोर देन 50% आप स्कोर कर सकते हो, ठीक है, अगर इस पैटर्न को फॉलो करके जाते हो। और इस पीडीएफ को बाई करना होगा गाइस। इस पीडीएफ को बाई करने के लिए डिस्क्रिप्शन में मैंने पीडीएफ का लिंक दे दिया है। अगर लिंक के थ्रू पेमेंट करने में कोई प्रॉब्लम आ रही है, बाई नहीं हो पा रहा है, या फिर आपका पेमेंट कट हो गया, आपको पीडीएफ नहीं मिला, तो सबके लिए मैंने एक स्टाफ रख दिया है। स्टाफ का व्हाट्सअप नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया, तो उनको व्हाट्सअप करके कॉन्टैक्ट करो, सबका हेल्प करेंगे वो, ठीक है। तो व्हाट्सअप के थ्रू जाओ, व्हाट्सअप को डिस्क्रिप्शन मैंने दे दिया है, तो उस व्हाट्सअप के थ्रू वो बता भी देंगे कि इस ई बुक को कैसे आपको खरीदना है। और सिर्फ और सिर्फ 50 रुपीज़ के अंदर मैं आपको दिलवा रहा हूँ। बहुत सारे लोग इसको 100 रुपीज़ में भी सेल कर रहे हैं, बट मैं सिर्फ 50 रुपीज़ में दे रहा हूँ ताकि सभी बच्चे बाई कर सकें और सबका हेल्प मिले, ठीक है। तो चलो अभी हम लोग प्रैक्टिस सेट को स्टार्ट कर लेते हैं। चाहे अभी कितना भी पढ़ लो, लेकिन वो पीडीएफ जरूर से जरूर बाई करके जाना एग्जाम से पहले और पढ़ लेना। सिर्फ बाई मत करना, पढ़ना भी। फर्स्ट क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। देखो गाइस, यूट्यूब पे मैं हिंदी में करा रहा हूँ, बट उस पीडीएफ में हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में क्वेश्चन है। अगर साइंस के क्वेश्चन है तो हिंदी इंग्लिश दोनों में है, रीजनिंग है तो हिंदी इंग्लिश में, मैथ है तो हिंदी इंग्लिश में, जीके भी हिंदी इंग्लिश में है, ठीक है। सारे सब्जेक्ट्स हिंदी इंग्लिश दोनों में पीडीएफ के अंदर। अभी देखो इसमें क्या कह रहा है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। देखो यांत्रिक ऊर्जा मतलब बाहरी बल जो हम लगा रहे हैं उसको विद्युत ऊर्जा में बदलता है कौन, कौन भाई? डायनेमो, ठीक है। डायनेमो क्या करता है, हमारे यांत्रिक ऊर्जा को ये विद्युत ऊर्जा में बदल देता है, ठीक है। और गाइस देखो मोटर जस्ट इसका उल्टा काम करता है, ये विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदल देता है, ठीक है ना। तो ये जरा याद करके रखना, दोनों में बहुत अंतर है। अब देखो गाइस क्या कह रहा है ये, एसआई यूनिट एसआई यूनिट पूछ रहा है एल्यूमिनस का, ठीक है। एल्यूमिनस का पूछ रहा है, यहाँ पे ये लिख दिया थोड़ा सा इल्यूमिनेशन, ठीक है, बट इसको इल्यूमिनस भी कहा जाता है। तो इल्यूमिनस का आपका एसआई यूनिट लक्स होता है, ठीक है। लक्स वो साबुन नहीं जिससे नहाते हो वो नहीं, अब ये लक्स क्या है भाई, आपका एसआई यूनिट है, ठीक है। अब ये धातु में धातु का मिश्रण क्या होता है, मेटल के अंदर मेटल का मिक्सचर क्या होता है। गाइस देखो आपने अयस्क का नाम सुना होगा, जैसे बॉक्साइट, ये किसका अयस्क है भाई? एल्यूमिनियम का, ठीक है। एल्यूमिनियम का अयस्क है बॉक्साइट। अब अयस्क कहने का मतलब क्या है, देखो बॉक्साइट एक मिश्रण है, देखो इसके अंदर एल्यूमिनियम छुपा हुआ है, अलग अलग मेटल्स भी छुपे हुए हैं, बट इससे मोस्टली एल्यूमिनियम को बाहर निकाला जाता है, जैसे कि एल्यूमिनियम प्राप्त होता है। तो उस अयस्क को ही हम लोग क्या कहते हैं, धातु में धातु का मिश्रण। तो इसमें परफेक्ट ऑप्शन अपना एलोय, जिसको इंग्लिश में एलोय कहा जाता है, हिंदी में अयस्क कहा जाता है, ठीक है। तो याद रखना ये एक धातु में धातु का मिश्रण है। अगला क्या कह रहा है, एक तार में एक समान विद्युत दौड़ रही है तो उस तार पर क्या होगा। बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि केवल विद्युत क्षेत्र होगा, नहीं, उसमें चुंबकीय क्षेत्र है जिसके वजह से विद्युत इस पार से उस पार बराबर एक समान दौड़ रही है, ठीक है। विद्युत क्षेत्र से काम नहीं चलेगा, तो उसमें चुंबकीय क्षेत्र है। चलो गाइज यहाँ पे देखो, इनमें से ठोस ईंधन कौन सा है? केरोसिन क्या ठोस होता है? केरोसिन का जो तेल देखा होगा आपने वो ठोस होता है, नहीं ना। पेट्रोल तो बहुत सारे बच्चे जानते हैं कि लिक्विड है। गैस तो ठोस होता ही नहीं है, गैस तो अपना अलग ही एक पदार्थ का अलग ही क्या है, अवस्था है, तो ये तो गैस गैस हो गया। तो चारकोल, चारकोल जो है गाइज ये एक सॉलिड फॉर्म में आता है, ठीक है। तो चारकोल एक ऐसा ईंधन है जो कि ठोस होता है। 36 कह रहा है यदि यूरेनियम निर्वात में रख दिया जाए तो उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा। यूरेनियम को अगर हम निर्वात में मतलब वैक्यूम में रख दें तो उस पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। देखो ना तो उसका टेम्परेचर हाई होगा ना तो टेम्परेचर लो होगा, कुछ पड़ेगा ही नहीं, तो इस पर क्या हो जाएगा, कोई भी प्रवाह नहीं पड़ने वाला है। उसको अगर वैक्यूम में रख दे किसी भी चीज़ को तो उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला, ओके ना। तो ये याद रखना। तड़ित होने या फिर तड़ित गिरने का अर्थ क्या है? देखो तड़ित का मतलब बिजली। जब बारिश होती है तो कुछ टाइम देखते हो कभी कभार बहुत ज़्यादा तेज सी बिजली कड़कती है और कहीं कहीं लगता है कि बिजली गिरी। तो बिजली गिरने से क्या होता है, जो उससे चार्ज निकलता है वो अर्थ के अंदर चला जाता है, आवेश, ठीक है। विद्युत जो है आवेश जो है वो, जैसे आपने देखे होंगे ना कि बिजली गिरती है तो वो कहाँ जाती है, वो किसी इंसान पे गिरने के लिए नहीं गिरती है, वो पृथ्वी के अंदर जाने के लिए गिरती है, ठीक है। तो भू संपर्कन होता है जिसकी वजह से वो नीचे चली जाती है, ठीक है ना। चलो अभी क्वेश्चन नंबर क्या है, 38 नंबर क्या कह रहा है, दो बल्ब अगर एक साथ चमक रहे हैं, ठीक है, ध्यान से देखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दो बल्ब अगर एक साथ चमक रहे हैं, इनमें से एक अधिक चमकता है और दूसरा कम चमक रहा है, तो उस पर प्रतिरोध का क्या प्रभाव पड़ेगा। दूसरा जब कम चमक रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ, और एक जो अधिक चमक रहा है उसका मतलब क्या हुआ। अधिक चमक रहा है तो उसमें करंट ज़्यादा जा रहा है, जो कम चमक रहा है उसमें करंट कम जा रहा है। अब करंट कम जाने का मतलब उसका रेसिस्टेंस ज़्यादा है, मतलब प्रतिरोध ज़्यादा है। प्रतिरोध ज़्यादा रहेगा तो करंट कम जाएगा। बात समझ में आ रहा है। जैसे एक एग्जांपल ले लो, एक क्या है, पाइप है, ठीक है, ये दूसरा पाइप है, समझ रहे हो। मान लो सेम, मान लो इसकी जो है रेडियस सेम है, ये भी दो, मान लो इसकी रेडियस 2 सेंटीमीटर है, इसकी भी मान लो 2 सेंटीमीटर है। पहले वाले से पाइप से पानी ज़्यादा जा रहा है और मैं इसमें पाइप में आधे में उंगली घुसा दूं तो ऑब्वियस है कि पानी कम जाएगा। क्यों? क्योंकि मैं उसमें रेसिस्टेंस उत्पन्न कर रहा हूँ, प्रतिरोध उत्पन्न कर रहा हूँ, ठीक है। तो इस यही रीज़न है कि अगर मैं उस पर दबाव बढ़ा रहा हूँ बाहरी से प्रतिरोध का, तो पानी कम जा रहा है, और इसमें कोई भी प्रतिरोध नहीं है तो पानी ज़्यादा जाएगा, ठीक है। या फिर इसमें एक उंगली डालोगे और इसमें दो उंगली डालोगे तो पानी किसमें ज़्यादा जाएगा, जिसमें कम उंगली रहेगा। तो वही बात है, उंगली करोगे तो भाई प्रॉब्लम हो जाएगी। वही बात है, प्रतिरोध करना मतलब किसी चीज़ में उंगली करना, समझ रहे हो। अधिक प्रतिरोध रहेगा तो करंट कम जाएगा, वो कम चमकेगा। ओके, चलो, पानी किस तापमान पर उबलता है? कुछ लोग बोलेंगे 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे, कुछ बोलेंगे 37 पे उबाल देंगे, कुछ लोग 180 फ़ारेनहाइट पे उबाल देंगे। गाइस एक्चुअली ऐसा कुछ भी नहीं है। पानी उबलने का, पानी का क्वथनांक जो है अलग अलग जगहों पे अलग अलग होता है। जैसे मान लो पृथ्वी के सतह पे होगा वो, उस पर प्रेशर ज़्यादा होगा, उसका क्वथनांक कुछ और रहेगा। अगर एक पहाड़ पे चले जाओ, एक मान लो 100 मीटर ऊंचे पहाड़ पे जाओ तो उसका क्वथनांक कुछ अलग होगा, 200 मीटर ऊपर जाओ तो उसका क्वथनांक अलग होगा, समझ रहे हैं। तो वो बिल्कुल भी सतह के सरफेस के प्रेशर के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो ये सतह के दबाव पर निर्भर करता है, तो ये चीज़ हमेशा याद रखना। तो फिक्स डेटा मत दे देना कुछ भी एग्जाम में, जब तक हमको पूछे नहीं कि पृथ्वी की सतह पर या फिर इसके सतह पे, जब तक पूछे नहीं, अपना आंसर होगा सतह दबाव पर निर्भर करता है वो। अब जल का गलनांक कितना डिग्री होता है ये बताओ। जल का गलनांक जो होता है वो कितना डिग्री होता है, ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो जल का गलनांक होता है 0 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। तो 0 डिग्री पे जल का गलनांक होता है ना, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब अगला सवाल क्या कहता है, ऐसा कौन सा धातु है जिसको चाकू से काट देंगे? अच्छा बताओ, ये तो बहुत ही बड़ा सा सवाल हो गया। अच्छा, सोना ऐसा धातु होता है जिसको चाकू से काटोगे तो जनरली वो नहीं कटेगा, ठीक है। हाँ, टूट फूट गया वो बात अलग है, बट काटने के बारे में बात की जा रही है तो सबसे सॉफ्ट माना जाता है सोडियम को। इतना सॉफ्ट ये मेटल होते हुए भी क्या होता है, कट जाता है, ठीक है। आगे देखो, चिकनगुनिया किस परजीवी के काटने से होता है? तो चिकनगुनिया जो होता है या फिर डेंगू जो होता है वो मच्छरों के काटने से होता है, अपना प्लेटलेट्स डाउन होने लगता है। तो ये क्या है, मॉस्क्यूटो, ठीक है। इसमें हिंदी में भी इंग्लिश दे रखा है।
आगे देखो, किस रसायन को पूर्णतः प्रतिबंधित कर दिया गया है? ये एक केमिस्ट्री का क्वेश्चन है, केमिस्ट्री का। तो एक बहुत सारे रसायन है जिसके बट ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आपका यूरिया, NPK और क्लोरोफॉर्म तो अभी भी यूज होते हैं, ठीक है। बट क्लोरोडेन एक ऐसा रसायन है जो कि कीटनाशक है, ठीक है। इसको प्रतिबंधित किया गया because इस पे हमारे हेल्थ पे बहुत ज़्यादा असर पड़ता है, ठीक है। यहाँ पे गर्भवती महिला पे भी बहुत ज़्यादा असर पड़ता है, तो इन सभी की वजह से क्लोरोडेन को प्रतिबंधित कर दिया गया है। अनाज के फफूंद को दूर करने की सर्वोत्तम विधि क्या है? फफूंद मतलब फंगल, ठीक है, जो फंगस होते हैं ना उनको दूर करने के, अनाजों के ऊपर जो लग जाती है, तो ये होता है प्रोपायोनिक। ये एक टाइप का एसिड है, इसकी मदद से हम लोग क्या कर सकते हैं, उसमें लगे फफूंद को दूर कर सकते हैं। ओके, कोलेरा मतलब कोलेरा को क्या कहते हैं, हैजा, किसके कारण होता है? देखो ऑप्शंस में ही नाम छुपा हुआ है, उसका आंसर दे दो। विवीरियो कोलेरे, ठीक है, इसके वजह से कोलेरा होता है, तो आपको पता हो जाना चाहिए विवीरियो कोलेरे की वजह से क्या होता है, हैजा होता है। तो अभी कभी कभार ना हिंदी में कोलेरा नहीं दे रखा गया, सिर्फ हैजा देगा, तो याद रखना हैजा को इंग्लिश में कोलेरा कहते हैं और उसके नाम में ही कोलेरा छुपा हुआ है, जिसकी वजह से ये होता है। हाइड्रोजन का यौगिक सूत्र क्या होता है पता होगा ना, H2। अब ये नहीं पता तो क्या पता है, ठीक है। देखो गाइस अब आगे देखो, जहरीली गैस, सबसे जहरीली गैस कौन सी है? नाइट्रस ऑक्साइड है, मीथेन है, ओजोन है या फिर सल्फर डाइऑक्साइड है। देखो गाइस पहली बात तो ओजोन जहरीली है नहीं, हमारी रक्षा करती है, ठीक है ना, तो ये तो ओजोन नहीं है। अब मीथेन, अब देखो गाइस गोबर गैस जैसे हम लोग पहले खाना बनाने के लिए यूज करते थे उसमें मीथेन है, तो जहरीली होती तो खाना कैसे बनता उससे। नाइट्रस ऑक्साइड सुंघा देंगे तो आप तो हंसने लगोगे, अब जहरीली है तो आपको हंसी कैसे आ रहा है, तो ये सब जहरीली नहीं है। सल्फर डाइऑक्साइड जो ऐसा गैस है जो कि एक जहरीली गैस है, ठीक है। नाइट्रस ऑक्साइड जिसको हम लोग लाफिंग गैस कहते हैं, याद रखना है, N2O N2O। आगे देखो क्या है, पीलिया शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? पीलिया मतलब जॉन्डिस, ठीक है ना, तो ये हमारे यकृत को, लीवर को क्या करता है, प्रभावित करता है, और बहुत बार एग्जाम में पूछा भी गया है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का सूत्र बनाओ, बताओ। तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो है वो कहाँ यूज होता है जनरली, आप जरा बताना। ये हमारे HCl को बोलते हैं। देखो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल हमारे जो है ना यकृत के द्वारा या फिर हमारे मतलब ह्यूमन बॉडी में भी पाया जाता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड। और जो एक और एसिड होता है सल्फ्यूरिक एसिड, जिसको हम लोग बैटरी में यूज करते हैं। अब मैंने दोनों को क्लियर क्यों कर दिया, क्योंकि कुछ लोग ये याद कर लेंगे कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को कुछ लोग बोल भी देंगे कि बैटरी में यूज करते हैं, बट ऐसा नहीं है। वो सल्फ्यूरिक एसिड होता है H2SO4, और हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो हमारे ह्यूमन बॉडी प्रोड्यूस करती है इसको कहते हैं हम लोग HCl, ठीक है। कंकाल की आयु जो है वो पता किस विधि से लगाया जाता है? तो ये कार्बन डेटिंग, ठीक है, तो बी में जो दिख रहा होगा आपको, कार्बन डेटिंग मेथड से हम बहुत पुरानी पुरानी चीज़ों की एज के बारे में पता कर सकते हैं कि वो कितनी पुरानी है, ठीक है। तो ये आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट सारे क्वेश्चंस थे। बट जाते जाते एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि आपको स्क्रीन पर जो व्हाट्सअप नंबर दिख रहा होगा, इस व्हाट्सअप नंबर पर कॉन्टैक्ट करो। आपका मतलब राहुल हैं जो हमारे स्टाफ हैं, आपको मार्केटिंग के सारा सामान मतलब सारा काम देख रहे हैं, ठीक है, उनसे आप कॉन्टैक्ट करो और इस पीडीएफ को जितना जल्दी हो सकता है बाई करके रख लो, ठीक है। और एक गाइज, आप इसको कहीं भी किसी भी ग्रुप में शेयर मत करना, अदरवाइज अगर पकड़े जाओगे तो आप पे फिर प्रॉब्लम आपको होगा, ठीक है। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय। और इस वीडियो को लाइक करके शेयर कर देना। और जितने भी बच्चे यहाँ पे 20 क्वेश्चंस कराए मैंने, उसमें से बताना पहले से कितने क्वेश्चंस आपको याद थे।